Hello and welcome to online schooling. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NCERT solutions Class7th Geography का Chapter-7 की बैक एक्सरसाइज। अगर आप पिछली वीडियो नहीं देख पाए तो उसे देख लीजिए। क्वेश्चन वन है, परिवहन के चार प्रकार क्या हैं, यानी what are the four types of transport. तो आंसर है, परिवहन के चार मुख्य साधन हैं सड़क मार्ग, रेल मार्ग, जल मार्ग एवं वायु मार्ग। इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो you can write down four main types of transport are roadways, railways, waterways and airways. तो ये हैं चार मुख्य ट्रांसपोर्ट। नेक्स्ट है, बस्ती से आप क्या समझते हैं, यानी what do you understand by settlement. बस्तियां वे स्थान हैं जहां लोग अपने लिए घर बनाते हैं। इंग्लिश में अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं settlements are those places where people make home for themselves. यानी बस्तियां उन जगह को हम, उस जगह को हम बस्तियां कहते हैं जहां पर लोग अपने लिए घर बनाते हैं। तो इस आंसर को आप जल्दी से अपनी नोटबुक में लिख भी सकते हैं और वैसे मैं चाहती हूँ आप बुक से खुद से ढूंढने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट है, ग्रामीण लोगों के क्रियाकलाप क्या हैं, यानी what do people in the villages do to earn their living. तो क्या क्या, क्या सब करते हैं वो? कृषि, मत्स्य पालन, वानिकी, दस्तकारी, पशुपालन संबंधी कार्य करते हैं, यानी कि agriculture, fishery, forestry, craftsman and rearing of animals. तो ये सब वो करते हैं। और इस आंसर को भी आप अपनी बुक से ढूंढेंगे ना खुद से, तो आपको और कॉन्फिडेंस आएगा, सो that next chapters जब जैसे जैसे आप रीड करेंगे आप खुद से आंसर्स को देख पाएंगे। नेक्स्ट है, रेल मार्ग के किन्हीं दो गुणों के बारे में लिखें, यानी आपको दो बेनिफिट्स बताने हैं, दो फायदे क्या हैं रेल मार्ग के। जी हाँ, रेल मार्ग का एक सबसे बड़ा फ़ायदा है कि ये तीव्रता से चलती है। ठीक है, फर्स्ट आप लिखेंगे तीव्रता से चलती है, यानी कि कम समय में ज़्यादा दूरी तय कर सकते हैं आप। दूसरा, कम खर्च में, यानी कि रेल में खर्चा भी कम आता है, जब हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो तीव्रता से जाते हैं, और दूसरा कम खर्च में, और भारी सामान आप एक जगह से दूसरी जगह भी ले जा सकते हैं। तो ये सब आप रेल मार्ग के गुणों में लिख सकते हैं। इंग्लिश में लिखना चाहते हैं तो you can write down railways are faster, तीव्रता मतलब फास्टर और कम खर्च मतलब less expensive. Railways are faster and less expensive in order to help people to go from one place to the other. Rail मार्ग जो है वो जल्दी से चलते हैं और कम खर्चे पर चलते हैं, यही उनके दो गुण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचार से आप क्या समझते हैं? What do you understand by communication.
जी हाँ, संचार से हम क्या समझते हैं? संचार दूसरों के पास तक सूचना पहुंचाने की प्रक्रिया है, यानी जब हम अपने विचार दूसरों तक प्रकट करते हैं उसी को हम संचार कहते हैं। और किस तरह हम अपने विचार प्रकट कर सकते हैं? बोलकर, लिखकर, है ना। तो अलग-अलग माध्यम है संचार के, जैसे कि रेडियो है, टेलीविज़न है, समाचार पत्र है, ये सब उसी के एग्जाम्पल्स हैं। जो बच्चे इंग्लिश मीडियम में लिख रहे हैं वो के वो आंसर को लिख सकते हैं। Communication is the process of conveying messages to others. I am repeating again, communication is the process of conveying messages to others, यानी कि संचार दूसरों तक सूचना पहुंचाने की एक प्रक्रिया है। तो ये है संचार। अगला प्रश्न देखते हैं, जनसंपर्क माध्यम क्या है? जब हमने वीडियो पिछली देखी थी तो हमने क्या देखा था जनसंपर्क माध्यम में? समाचार पत्रों, रेडियो और टेलीविज़न के द्वारा हम बड़ी संख्या में लोगों के साथ संचार कर सकते हैं, इसलिए इसे जनसंपर्क माध्यम कहते हैं। तो क्या समझे आप जनसंपर्क माध्यम से? जब हम रेडियो, टेलीविज़न या न्यूज़पेपर के थ्रू बहुत बड़ी संख्या में लोगों तक अपनी बात को पहुंचाते हैं उसी को हम जनसंपर्क माध्यम कहते हैं। और इंग्लिश में जनसंपर्क माध्यम को हम कहते हैं मास मीडिया। अगर आप इंग्लिश में आंसर लिखना चाहते हैं, you can write down through newspapers, radio and television we communicate with a large number of people. Therefore, it is called mass media. I am repeating the answer once again. जब कम्युनिकेशन का आप पैराग्राफ पढ़ेंगे तो उसी में आपको ये आंसर मिल जाएगा। Through newspapers, radio and television we communicate with a large number of people. Therefore, it is called mass media. तो ये हुआ हमारा जनसंपर्क माध्यम और इसी के साथ क्वेश्चन आंसर्स खत्म हुए। तो चलिए जल्दी से क्वेश्चन टू देख लेते हैं जिसमें आपको सही उत्तर पर निशान लगाना है। फर्स्ट है, इनमें से कौन सा संचार का साधन नहीं है? टेलीफोन, पुस्तक और मेज़। आप जानते हैं कि टेलीफोन और पुस्तक तो संचार का साधन है, इसलिए मेज़ नहीं है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा सड़क का भूमिगत निर्माण है? भूमिगत आपको पता है अंडरग्राउंड, जो सड़क के नीचे, ज़मीन के नीचे होता है। फ्लाईओवर, फ्लाईओवर और एक्सप्रेस वे ये सड़क से ऊपर होता है हमेशा, तो इसलिए सबवे है जो अंडरग्राउंड रहता है। नेक्स्ट है, किसी द्वीप पर पहुंचने के लिए निम्न में से कौन सा यातायात का साधन उपयुक्त है? द्वीप क्या होता है? जहाँ पर चारों ओर पानी हो और बीच में धरती का यानी लैंड का टुकड़ा हो, आइलैंड जिसे हम कहते हैं। तो आइलैंड तक हम कैसे पहुंचेंगे? रेलगाड़ी तो रेलगाड़ी और कार दोनों ही रोडवेज हैं, यानी सड़क पर चलते हैं। जहाज़ है जो कि समुद्र में चलता है, तो इसलिए जहाज़ से, समुद्री जहाज़ से हम द्वीप तक पहुंच सकते हैं। लास्ट है, यातायात का कौन सा साधन पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करता, जिससे पोल्यूशन नहीं होता है? बस और हवाई जहाज़, ये दोनों तो वायु को प्रदूषित करते हैं, तो कौन सा नहीं करता? Cycle. So you can tick the first option, that is cycle. English और हिंदी में ऑप्शंस एक जैसे हैं एंड I hope English वाले हिंदी में और हिंदी वाले इंग्लिश में इतना तो समझ ही गए होंगे, है ना? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को जल्दी से देखते हैं। मिलान करो। आपको मैच द कॉलम दिए गए हैं जिसमें आपको चार ऑप्शंस दी गई हैं और आपको उनको सही ऑप्शन के साथ मैच करना है। First is internet. Internet क्या है? संचार का एक साधन। नेक्स्ट है नहर मार्ग। नहर मार्ग अंतर्देशीय जल मार्ग को कहते हैं। नेक्स्ट नगरीय क्षेत्र। नगरीय क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां लोग उत्पादन, व्यापार एवं सेवा क्षेत्र में काम करते हैं। नेक्स्ट सघन बस्ती। सघन बस्ती है जहां पर आसपास निर्मित घरों घरों वाले क्षेत्र होते हैं, यानी बहुत कॉम्पैक्ट जिसको हम सेटलमेंट कहते हैं, यानी जिसमें घर बहुत ही पास पास बनाए गए हों। So I hope all these four words, all these four meanings are very clear to you और आप बिना मेरी मदद के इनको अच्छे से मैच कर पाए होंगे। तो चलिए जल्दी से अपनी बुक में खुद से मार्क कर लीजिए and let's go on to question four. कारण बताइए। आज विश्व सिमटता जा रहा है, इसका क्या कारण होगा कि विश्व सिमटता जा रहा है? इंग्लिश में हम इसी क्वेश्चन को देखें, टुडे वर्ल्ड is shrinking. क्या कारण है कि वर्ल्ड श्रिंक क्यों होता जा रहा है? आज परिवहन और संचार के साधन इतने विकसित हो चुके हैं कि विश्व की कोई भी दूरी हमारी पहुंच से बाहर नहीं है। यातायात की तीव्रता से हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं। साथ ही संचार के साधन से हम जल्दी से सभी से संपर्क कर सकते हैं। So you can write this answer quickly. तो चलिए अगली वीडियो में जल्दी से फिर से मिलते हैं और आप सभी को wish you a very very happy Diwali. So stay tuned, take care, bye bye.